Hello everyone, hello, good evening everyone, good evening. Yes, good evening guys, good evening, good evening everyone, good evening. So ये थोड़ी सी uh, मैंने कलाकारी करी है <laughs> आज के इस लेक्चर में। वो कलाकारी इसीलिए क्योंकि यार सीधी सी बात है कि बस ऐसी मन किया कर दी, ठीक है। सो, आज के इस टॉपिक में वैसे तो पता नहीं क्या समझ आ रहा है क्या नहीं समझ आ रहा, बट अदरवाइज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे आज types of planning and LPG reforms. मैंने आपको बताया था कि जब प्लानिंग कमीशन हमने डिस्कस किया था कि प्लानिंग कमीशन में फाइव ईयर प्लान जब हमने डिस्कस किए थे तो मैंने आपको बोला था कि कुछ डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की जो है प्लानिंग होती है, उसके लिए मैं एक लेक्चर लूंगा। एंड LPG Reforms मैंने आपको जब 91 92 के बारे में बात करी थी तो हमने LPG Reforms वर्ड लिखा था। सो what are these? ये इकोनॉमिक पॉलिसी हमारी क्या है, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी, मतलब liberalization किया, Privatization किया, Globalization किया, इस चीज के बारे में इस पर्टिकुलर लेक्चर के अंतर्गत हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और इस क्लास को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है डॉक्टर विपन गोयल, ये साइड पे लिखा हुआ है, मेरा नेम है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर में जिसमें हम डिस्कस करेंगे प्लानिंग और आपके रिफॉर्म्स के बारे में। देखिए सीधी सी बात है, लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले प्लानिंग मैंने आपको बताया था कि क्यों कर, क्यों करते हैं। जब आप प्लानिंग करते हैं ना तो रिफॉर्म्स भी बीच में आते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप अपनी प्रेपरेशन स्टार्ट करते हैं तो प्रेपरेशन स्टार्ट करते हैं, आप एक प्रॉपर तरीके से प्लानिंग बनाते हैं कि हाँ मैं इस तरीके से स्टार्ट करूंगा। तो क्या होता है कि कुछ प्रेपरेशन करते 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 आपके लूप होल्स आते हैं उसमें। लूप होल्स का मतलब यहां पे यह है कि कुछ गड़बड़ होती है, कुछ चीजें लगता है कि नहीं ये सेट नहीं बैठ रही हैं, तो हमें उसमें बदलाव लेके आना पड़ता है, जिसे हम कहते हैं रिफॉर्म्स। सो that's why जो LPG Reforms आए थे, जब हमारा देश कोई उतार चढ़ाव से जूझ रहा था, या कोई प्रॉब्लम चल रही थी, या सेंटर वीक चल रहा था, एनीथिंग, जो हमारे देश में ग्रोथ नहीं हो रही थी, जीडीपी नहीं बढ़ रही थी, कंपटीशन नहीं बढ़ रहा था, पैसा नहीं बन रहा था, तो ये सारे रिफॉर्म्स हमारे देश में देखने को आपको मिलते हैं। क्लियर? तो इसी टॉपिक को पूरा डिटेल में हम डिस्कस करेंगे आज के इस लेक्चर के अंतर्गत। तो स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, जो हमारा जीए लाइव सिलेक्शन बैच है ये लॉन्च हो चुका है, जिसकी क्लासेस जो हैं थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को आपकी स्टार्ट होने वाली हैं और शाम को सात बजे। अगर आप लोगों ने अभी तक इस बैच में एडमिशन नहीं लिया तो आप ले सकते हैं। इस बैच में हम प्रॉपर तरीके से थियरी टॉपिक डिस्कस करेंगे, चाहे पॉलिटी है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, साइंस, इन्वायरमेंट, इकोलॉजी, जितने भी हमारे टॉपिक्स आते हैं, जनरल स्टडीज। काफी एग्जाम्स में जनरल स्टडीज वर्ड यूज करते हैं, काफी एग्जाम में जनरल अवेयरनेस वर्ड यूज करते हैं, दोनों सेम चीजें हैं। अगेन पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी जो मैंने आपको टॉपिक्स बताए हैं वो वाले, ठीक है।
और अगर आप किसी भी exam की तैयारी करते हैं, लाइक फॉर एग्जांपल किसी स्टेट पीसीएस की exam की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, सीडीएस, सीपीएफ की तैयारी कर रहे हैं, एफकैट की, रेलवेज की, या कोई भी ऐसे स्टेट exam जहां पे जनरल स्टडीज का पार्ट आपका सबसे ज्यादा मैक्सिमम रहता है, तो आपके लिए सबसे बेनिफिशियल जो है बैच है। तो इसमें हम क्लासेस स्टार्ट करेंगे थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को शाम को सात बजे, और हम स्टार्ट करेंगे हिस्ट्री से, और हिस्ट्री में भी हम एंशिएंट हिस्ट्री हम डिस्कस करेंगे। क्लियर? और इस बैच के अंतर्गत आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगी, जैसे 300 प्लस लाइव आवर्स का जो कंटेंट आपको मिलेगा। और इस बैच में पांच दिन हम हफ्ते में क्लास लेंगे और पांचों दिन आपके आधा घंटा डाउट सेशन होगा, छठे दिन भी डाउट सेशन होगा और सातवें दिन जो है आपका टेस्ट होगा कि जो आपने एक हफ्ते में मेरे से पढ़ा है। तो आपकी एक बार नहीं तीन बार रिवीजन हो जाएगी एक ही टॉपिक की, एक ही जो हफ्ते में हमने पढ़ा है। तो आपको बहुत मजा आने वाला है। अगेन जैसे मैंने आपको बताया कि ये चीजें तो आपकी हैं जिसमें एनसीईआरटी कवर है, जिसमें आपकी स्टेट जो आपके जो बेसिक बुक्स होती हैं वो कवर हैं, वो तो कवर है ही हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये चीजें तो आपको मिलेंगी मिलेंगी, लेकिन मैं आपको पता है मैं भी रिफॉर्म्स लेके आता हूं, मैं भी अमेंडमेंट करता हूं अपने जो भी चीजें हम स्टार्ट करते हैं। कुछ नहीं पता कि मेरे दिमाग में उस टाइम पे क्या चीज आ जाए और मैं आपको क्या एक्स्ट्रा चीज दे दूं। पहली बात, ये तो मिलेंगी मिलेंगी, ये तो आपको डेफिनेटली मिलेंगे और हमेशा से मैं करता आता हूं ये चीजें, ठीक है। तो ये तो चीजें आपको मिलेंगी मिलेंगी और प्लस एक्स्ट्रा जब प्रेपरेशन स्टार्ट करेंगे, जब पढ़ाएंगे, बच्चों से फीडबैक आएंगे, आपसे फीडबैक आएंगे कि मेरा दिमाग चलेगा, तो उसमें हम अमेंडमेंट भी करेंगे, रिफॉर्म्स भी लेके आएंगे। क्लियर? और इस बैच को आप परचेज कैसे कर सकते हैं, आपको करना क्या है, study iq ऐप और वेबसाइट आप डाउनलोड कर सकते हैं, जहां आप ओपन कर सकते हैं। जैसे आप ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज, यहां पे दिखेगा सर्च बार, सर्च बार में डाल देना लाइव। जैसे आपने लाइव वर्ड डाला ना तो आपको ये कोर्स नजर आएगा, live general awareness selection batch by doctor Vipan Goyal, ये कोर्स नजर आएगा। इसको क्लिक करना और इस बैच में आप एक कोड लगा लेना वीआईपी थाउजेंड। ये बैच जो कोड है ये सबके लिए मैंने ओपन कर दिया है, चाहे मेरा ऑलरेडी किसी बच्चे ने पेड कोर्स ले रखा है या नहीं ले रखा, सबके लिए ओपन है थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त तक, क्योंकि मैंने ओपन कर दिया कि हाँ अब मैं एक एक बच्चे को मैसेज, मतलब बच्चा मेरे से पूछता तो उसको शेयर नहीं कर सकता, मैंने सबके लिए ओपन कर दिया ये। और इस बैच में आप एडमिशन ले सकते हैं थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त तक, तो ध्यान रखें इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर? और अगर आप एमसीक्यू की फॉर्म में अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो आप मेरा पेड कोर्स टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स ले सकते हैं, ये देख लेना, ठीक है। अपडेट्स वगैरह जो भी होते हैं लेक्चर के बाद मैं हमेशा टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपलोड करता हूं। यहां पे मेरे साथ वन लाख फोर्टी थाउजेंड प्लस बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके जुड़ सकते हैं। आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। कोई पेपर हो, exam हो, डाउट्स हो, आप मुझे यहां पे सेंड कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आज types of Planning के बारे में। लेकिन types of Planning को मैंने हमेशा, जैसे मैंने आपको बताता हूं कि मैं बोर्ड के ऊपर आपको स्टडी करवाता हूं रेदर देन स्लाइड्स पढ़े हम पहले, स्लाइड्स मैं एंड में दिखाता होता हूं हमेशा।
देखिए जी, पहली बात तो अगर मैं बात करता हूं प्लानिंग की, प्लानिंग का जो कॉन्सेप्ट है, जैसे हमारे देश में फाइव इयर्स प्लान का कॉन्सेप्ट आया था, तो ये हमने कहां से बोरो किया था, कौन सी कंट्री से बोरो किया था? रशिया से। ये तो सबको पता है, रशिया से बोरो किया था, क्योंकि संविधान में हम ये चीज पढ़ते हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज, फाइव इयर्स प्लान का कॉन्सेप्ट, ये सब चीजें हमने रशिया से बोरो करी थी। हमारे देश में इस टाइम पे जब इकोनॉमी की बात आती है, अर्थव्यवस्था की बात आती है, वो हम कहते हैं कि हमारी क्या है, मिक्स्ड इकोनॉमी है। मिक्स्ड इकोनॉमी का मतलब क्या है, इसमें कैपिटलिस्ट, कैपिटलिज्म वाला पार्ट भी आता है, पूंजीवादी वाला पार्ट भी आता है, और सोशलिस्ट यानी कि आपका समाजवादी वाला पार्ट भी आता है। सोशलिस्ट जो होते हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट कंट्रोल करती है, वेलफेयर के लिए काम करती है। कैपिटलिज्म की अगर हम बात करते हैं तो कैपिटलिज्म में हमेशा बात आती है आपके प्रॉफिट मेकिंग की। क्लियर, प्रॉफिट मेकिंग की बात आती है यहां पे। तो यहां पे ये सब चीजें देखने को मिलती हैं। क्लियर, हमारे देश की, ये भी मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि what is capitalism, socialism and mixed economy, but अभी के लिए सिर्फ इतना याद रखो कि सो मिक्स्ड इकोनॉमी मतलब दोनों चीजें, गवर्नमेंट भी कंट्रोल कर रही है चीजें, प्राइवेट सेक्टर भी कंट्रोल कर रहा है। अगेन इस, क्योंकि ये टॉपिक है, अगेन ये टॉपिक है बहुत बड़ा, उसको हम अलग किसी दिन टॉपिक को ले लेंगे, बट अभी इसी तरफ चलते हैं कि हमारी प्लानिंग के कॉन्सेप्ट के बारे में। क्लियर, देखिए डिफरेंट टाइप की प्लानिंग क्या होती है। The one is the indicative planning. Indicative planning, अब इंडिकेटिव प्लानिंग का मतलब क्या होता है? यस जी, इंडिकेटिव प्लानिंग का मतलब क्या है कि देखो, इंडिकेशंस कहते हैं ना कि मुझे इंडिकेशन दी गई है कि ये काम करना है, पॉइंट समझ आया? तो अगर लाइव बैच में या यहां पे मैं आपको ये बोलूं आपको ये काम करना है, आज हम इस तरीके से लेक्चर को पढ़ेंगे, इतने दिन में ये लेक्चर खत्म करेंगे, तो डैट मींस हमने इंडिकेशन एक दूसरे को दे दी है। तो डैट मीन कि यहां पे इंडिकेटिव प्लानिंग का मतलब क्या है कि आपने जो है गोल्स, गाइडलाइंस दे दी हैं कि हां आपको ये काम करना है, इतने दिनों में काम करना है। तो इंडिकेटिव प्लानिंग का मतलब ये हो गया जहां पे गोल्स, गाइडलाइंस जो हैं आपके इंडिकेट किए जाएंगे, फॉरवर्ड किए जाएंगे और यहां पे आपको चीज करी जाएगी। और यहां पे ध्यान रखना कोई स्पेसिफिक चीज के ऊपर बात नहीं करी जाएगी, होलिस्टिक अप्रोच के लिए बात करी जाएगी, मतलब पूरा कलेक्टिवली अप्रोच के लिए बात करी जाएगी। पॉइंट समझ आया? So this is called indicative planning. Clear? दूसरा होता है आपका कॉम्प्रिहेंसिव, कॉम्प्रिहेंसिव प्लानिंग, ठीक है, या फिर इसको हम और क्या कहते हैं, इंपेरेटिव प्लानिंग कहते हैं। इंपेरेटिव प्लानिंग, ये जो प्लानिंग होती है, इस प्लानिंग के अंतर्गत, इस प्लानिंग के अंतर्गत क्या होता है, स्टेट्स जो राज्य होते हैं वो चीजों को जो है आपके प्रॉपर तरीके से, यस हाँ ठीक है। देखिए जी, एक्चुअली क्या होता है, ये कॉम्प्रिहेंसिव और इंपेरेटिव प्लानिंग जो होती है, यहां पे सोशलिस्ट चीजों के बारे में बात आती है। अब सोशलिस्ट वर्ड का मतलब क्या होता है, what is the meaning of socialist? जहां पे गवर्नमेंट सारी चीजें कंट्रोल करती है और गवर्नमेंट जो काम करती है हमेशा वो वेलफेयर के लिए मैक्सिमम टाइम काम करती है। तो इसमें क्या होगा, इसमें जो सोशलिज्म की बात आ गई ना, इसमें सारी चीजें किसके अंदर आएंगी, स्टेट्स के अंतर्गत आएंगी। और इस चीज को हम टाइप ऑफ सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग भी कहते हैं। सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग का मतलब यह है कि यहां पे जो सारी चीजें होंगी वो किसके अंतर्गत आ रही हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आ रही हैं, स्टेट्स के पास आ रही हैं, वही अथॉरिटी है जो चीजों को कंट्रोल करेगी। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? Yes, so this is the planning. Indicative planning बता दिया, कॉम्प्रिहेंसिव प्लानिंग मैंने आपको बता दिया है। Now the next one is the core planning. Core planning, what is the meaning of core planning? Core planning क्या होती है, व्हाट इज द मीनिंग? देखिए एक्चुअली क्या होता है कि जब भी प्लानिंग करते हैं, अगर स्टेट्स, अगर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट राज्यों को बोले, स्टेट्स को बोले कि आपको किन किन रिसोर्सेज के लिए, किन किन चीजों के लिए जो है आपको मनी चाहिए, मतलब आप अपने ऑब्जेक्टिव बताइए आपको किस किस चीज के लिए पैसा चाहिए, तो उसी के अकॉर्डिंग जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्या करती है, प्लान करती है। उसी के अकॉर्डिंग सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, प्लान करती है कि हाँ एक राज्य ने ये बोला है, दूसरे ने ये बोला है, तीसरे ने ये बोला है, उसके अकॉर्डिंग जो पैसा है वो एलोकेट ऐसे किया जाए ताकि इनकी स्टेट्स की जो जरूरतें हैं वो भी पूरी हो सके। इसमें हमेशा सेंट्रल गवर्नमेंट पहले स्टेट गवर्नमेंट से पूछ लेती है ताकि आपका जो, जो होता है दैट इज पैसा जो है वो मतलब गलत एलोकेट ना हो जाए। कहने का मतलब जो आपकी जरूरतें हैं आप हम उनको ही पैसा देना चाहते हैं, that's why it is called core planning, जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट हमेशा स्टेट गवर्नमेंट को बोलती है आप अपने जो भी ऑब्जेक्टिव हैं या आपकी स्टेट में कोई भी दिक्कतें हैं आप हमें दे दीजिए, आप हमें बता दीजिए और उसके अकॉर्डिंग हम काम कर लेंगे, उसके अकॉर्डिंग आपको एलोकेट कर देंगे पैसा, ताकि जो आपका पैसा है प्रॉपर तरीके से जो है कोई कोई भी ऐसी जगह के ऊपर ना लगे जहां पे हमें लगाना नहीं चाहिए था। तो that means it prevent the diversion of the funds, diversion of the funds from the मतलब जो आपकी अच्छी चीजें हैं, अच्छी चीजें मतलब जो जरूरतें हैं, नीडी चीजें हैं, उनके ऊपर ना लगा के हम दूसरी चीजों के ऊपर लगा रहे हैं। तो this is very important, this is called core planning, this is very very important one, clear. एक होता है structural planning. Structural planning, what is the meaning of structural planning? अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं, हमारे भारत देश में किस टाइप की अनएम्प्लॉयमेंट है, अनएम्प्लॉयमेंट मतलब बेरोजगारी, तो आपका आंसर होता है हमेशा स्ट्रक्चरल, दैट इज संरचनात्मक।
हमारे देश में स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट क्यों है? रीजन, हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है कि हम सबको काम दे पाए, हम सबको जॉब्स दे पाए। That's why it is called structural planning, sorry structural unemployment. तो अगर अगेन जब हम स्ट्रक्चरल प्लानिंग के बारे में बात कर रहे हैं, स्ट्रक्चरल प्लानिंग के बारे में बात कर रहे हैं ना, तो दैट मींस हम बात किसके लिए कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं रिसोर्सेज के लिए। हम अपने देश में ऐसे रिसोर्सेज को पैदा करेंगे, ऐसे रिसोर्सेज जो बनाएंगे जिससे जो है हमारे देश में जो बेरोजगारी है वो खत्म हो सके, लोगों को ज्यादा से ज्यादा हम काम दे सके। So this is called the structural planning. Point समझ आया आप लोगों को? Yes. The next one is the functional planning. Functional planning, what is the meaning of functional planning? देखिए जी, एक्चुअली क्या चीज होती है फंक्शनल का मतलब काम करना, फंक्शनल। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास कोई स्ट्रक्चर ऐसा है जिसमें हमारे पास कुछ लिमिटेड रिसोर्सेज हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास मशीनें नहीं है, हमारे पास एग्रीकल्चर के अंदर लेबर ही है, दैट मीन्स हमारी मतलब दिक्कत है वहां पे। तो जो हमारे पास रिसोर्सेज हैं उसको हमने यूज करना है विदाउट चेंजिंग। मतलब जो हमारे पास छोटे मोटे रिसोर्स है ना, हमने उसको ही यूज करना है और हमने उसमें चेंजेस नहीं करने। हमने ज्यादा से ज्यादा फंक्शनल रोल प्ले करना है, ज्यादा से ज्यादा हमने उसको यूटिलाइज करना है ताकि हमारी जो एग्जिस्टिंग चीजें हैं उनको हम यूज कर सकें और प्रॉपर तरीके से देश को आगे बढ़ा सकें। दोनों में डिफरेंस ध्यान से समझना। स्ट्रक्चरल प्लानिंग का मतलब यह था कि हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड हैं, उन रिसोर्सेज को आगे बढ़ाओ जिससे देश की अनएम्प्लॉयमेंट खत्म हो सके, उसमें चेंजेस करना, रिसोर्स पैदा करना। लेकिन फंक्शनल प्लानिंग क्या होती है, जो आपके पास रिसोर्स है, जो आपके पास स्ट्रक्चर है, उसको यूटिलाइज करो, उसको प्रॉपर तरीके से फंक्शनल रूप में लेके आओ ताकि जो है हम लोग जो हैं चीजों को यूज कर सके और without any changing in the structure, मतलब जो भी हमारी चीज है उसको बिना चेंज किए हम उसको यूज करें। तो that is called functional planning. Point clear हो गया आप लोगों को? यस। अब दो टाइप की प्लानिंग और भी होती है। एक होता है सेंट्रलाइज, नॉर्मल भाषा में हम यूज करते हैं केंद्रीय केंद्रीय, और एक होती है विकेंद्रीकरण, दैट इज डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग। अब इसमें क्या है डिफरेंस और उसमें डिफरेंस क्या है? सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग का मतलब यह होता है, सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग का मतलब यह होता है जहां पे स्टेट्स, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, ये सारी चीजें कंट्रोल करके रखी हुई है, जिसे हमने अभी पढ़ा था इंपेरेटिव, कॉम्प्रिहेंसिव, वही टाइप है सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग में। डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग में मतलब क्या होता है, मल्टी लेवल।
मल्टी लेवल यानी कि centre government, state government, local government, लोग, सारे लोग इन्वॉल्व हैं, यानी कि पावर्स डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई हैं, पावर्स डिसेंट्रलाइज कर दी गई हैं, प्लानिंग करने के लिए भी प्लान डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। इवन पंचायत भी प्लानिंग करेगी, इवन म्युनिसिपैलिटी भी प्लानिंग करेगी, इवन स्टेट्स भी प्लानिंग करेंगी और आपके सेंट्रल गवर्नमेंट भी प्लानिंग करेगी। मल्टी लेवल प्लानिंग जो होगी वो आपकी होगी decentralised planning. Clear? And the last word is prospective planning. Prospective planning, prospective planning का मतलब क्या होता है? जैसे हमने बात करी थी, हमने फाइव ईयर प्लान का कॉन्सेप्ट पढ़ा था कि पांच साल का प्लान होता है, ठीक है, ये भी पढ़ा था हमने। हमने एक रोलिंग प्लान पढ़ा था, रोलिंग प्लानिंग जो जनता पार्टी ने दिया था, एक साल का प्लान रिव्यू करेंगे फिर अगले साल का प्लान बनाएंगे, इस तरीके से एक एक साल का जो प्लान बनना उसे हम क्या कहते हैं, रोलिंग प्लानिंग कहते हैं, ये सबको पता है। लेकिन प्रोस्पेक्टिव प्लानिंग का मतलब ये होता है ऐसी प्लानिंग जो कि पंद्रह से बीस साल, पंद्रह से बीस साल तक की प्लानिंग करी जाए उसे हम क्या कहते हैं, प्रोस्पेक्टिव प्लानिंग उसको हम कहते हैं। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? और ये प्लानिंग जो होगी, ठीक है, मतलब हम एक ब्रॉड ऑब्जेक्टिव लेके चल रहे हैं कि हमने ये अचीव करना है, तो डैट मींस हमने पंद्रह से बीस साल पहले सोच लिया। लाइक फॉर एग्जांपल, कल आज आप प्लानिंग कर रहे हैं, आप, आप गवर्नमेंट exam की तैयारी कर रहे हैं, जब बिजनेस कर रहे हैं या कुछ भी सोच रहे हैं, एनीथिंग कुछ भी सोच रहे हैं, तो उसमें आप क्या कहते हैं, अगले से पंद्रह बीस साल आपके कैसे होंगे। लाइक फॉर एग्जांपल, ऑब्वियसली बात है, आपकी शादी हो जाएगी, बच्चे हो जाएंगे, एंड उसके बाद अपने माता पिता को कैसे रखना है, बच्चों की पढ़ाई को कैसे रखना है, सारी चीजों की प्लानिंग। तो मतलब पंद्रह से बीस साल की प्लानिंग आपने ले ली, लेकिन उसमें भी आप क्या करते हैं, छोटे छोटे प्लान्स बनाते हैं। वो छोटे छोटे प्लान्स क्या हैं, मैं अभी पहले गवर्नमेंट जॉब लूंगा, फिर मेरी शादी हो जाएगी, ठीक है, बच्चे भी हो जाएंगे, और साथ में फिर मैं पीछे से अपने माता पिता की देखरेख भी करूंगा प्रॉपर तरीके से, और फिर मैं घर लूंगा, घर लूंगा, फिर जो भी कमाई होगी मेरी उसमें मैं पैसे को बचाऊंगा ताकि मेरे बच्चे भी पढ़ सकें। तो that is called prospective planning, this is called prospective planning. पहले लंबा सोच लो कि हाँ इतना करना है, ऐसे करना है, पॉइंट समझ आया। फिर दूसरी बात, अगर हम बात सोचें कि ये चीज को अचीव कैसे किया जाएगा, उसके लिए छोटे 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 गोल्स आपको बनाने पड़ेंगे, and that is called prospective planning. Point समझ आया आप लोगों को? कोई कोई वो शादियों शुदियों के ऊपर बात मत करना, ये एक समझाने का मतलब था, ये एक लॉजिक था ताकि आप इस चीज को समझ पाए। तो this is called prospective planning. Point समझ आया आप लोगों को? ठीक है, तो चलते हैं आज अभी देखिए इंडिकेटिव प्लानिंग पढ़ा दिया, कॉम्प्रिहेंसिव पढ़ा दिया, कोर प्लानिंग आपको पढ़ा दिया, स्ट्रक्चरल पढ़ा दिया, फंक्शनल पढ़ा दिया, सेंट्रलाइज, डिसेंट्रलाइज, पर्सपेक्टिव, ये सारे मैंने आपको पढ़ा दिए। और भी बहुत सारे हैं जो LPG Reforms हम करेंगे, मैंने आपको बताया था। और LPG Reforms करने से पहले आपको एक चीज बता दूं कि अगर आप लोग एमसीक्यू की फॉर्म में पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि आप लोगों ने काफी लोग जो है ऑलरेडी थ्योरी पढ़ चुके होंगे, काफी लोग नहीं पढ़े होंगे, जो लोग एमसीक्यू से पढ़ना चाहते हैं और वो मेरा कोर्स ले सकते हैं टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, क्लियर। और इस कोर्स के अंतर्गत जो है ये कोड लगा लेना, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप study iq ऐप और वेबसाइट के ऊपर ले सकते हैं। इकोनॉमी, पॉलिटी, हिस्ट्री सब कुछ चैप्टर वाइज, टॉपिक वाइज यहाँ पे डिस्कस किया गया है एमसीक्यू की फॉर्म में।
Now is the जो है न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी। अब ये न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी का मतलब क्या है? न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी का मतलब ये है that is LPG reforms. LPG reforms मैंने आपको बताए थे, ये आए थे 91-92 के अंतर्गत, क्लियर। और LPG Reforms आए थे पीवी नरसिम्हा राव, जो हमारे उस टाइम पे प्रधानमंत्री थे, जिनको बोला जाता है father of LPG reforms in India बोला जाता है। This is very very important point, clear. अब LPG Reforms, क्लियर। और उसके साथ यहां पे फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे? That is Manmohan Singh ji, doctor Manmohan Singh ji जो हैं आपके उस टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर थे। अब बात यह है what is the meaning of LPG reforms. One is the L is liberalization, ठीक है, और P is privatization and G is globalization. पहले तो एक वेग टर्म में हम पढ़ेंगे कि क्या मतलब होते हैं, फिर आपको स्लाइड से मैं, मैंने, मैंने कुछ पॉइंट्स आपको दिखाने हैं, वो आपको पता होने चाहिए। देखिए जी, liberalization वर्ड का मतलब क्या होता है? Liberalization, फ्रीडम। Liberalization का मतलब क्या होता है? फ्रीडम होना। अब यहां पे फ्रीडम कैसे मिल सकती है? हमारे देश में फ्रीडम कैसे मिल सकती है? देश में फ्रीडम है कि एक्चुअली क्या होता था, जब भी हम कुछ काम करते थे, बिजनेस करते थे, तो हमें लाइसेंस लेने पड़ते थे हर काम को करने के लिए। तो यहां पे इन्होंने जो लाइसेंस वगैरह है वो चीजें इन्होंने खत्म कर दी कि हाँ आप जो है लाइसेंस वगैरह आपको कोई जरूरत नहीं है। अब जो लाइसेंस लेंगे आपको तीन चार ऐसी कंपनीज हैं जहां पे आपको लाइसेंस की जरूरत पड़ती है, जैसे ड्रग्स, नारकोटिक्स, क्लियर, और जो है आप डिफेंस में काम नहीं कर सकते और ये सब चीजें, ठीक है। मैं आपको दिखा दूंगा, पूरी लिस्ट दिखा दूंगा कि क्या क्या है, जस्ट अभी समझिए। तो liberalization हमने कर दी और प्लस जो भी हमारी फ्रीडम है, हमें फ्रीडम दे दी गई, जितना आप कंपनी को बढ़ाना चाहते हैं, एक्सपैंड करना चाहते हैं, आप कर लीजिए। आप बैंकों को बैंकों को बोल दिया गया कि जो भी आपने इंटरेस्ट रेट रखना है आप फ्री हैं, जो भी आप कर सकते हैं कर सकते हैं, मतलब आपको lower rate of interest, higher rate of interest आपके ऊपर है कैसे आपने करना है। तो that means laws जो है लिबरल भी कर दिए गए, बैंकों के लिए भी कर दिए गए। नरसिम्हम कमेटी बैठी थी यहां पे जब इन्होंने ये इंटरेस्ट रेट को डीरेगुलेट वगैरह इन्होंने किया था। और साथ के साथ इन्वेस्टमेंट बढ़ा दी गई, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के अंतर्गत आपकी जो है इन्वेस्टमेंट को बढ़ा दिया गया। और जितनी भी ऐसी ट्रेड पॉलिसीज थी जो हमारे देश के अंदर ऐसी कौन मतलब ऐसी पॉलिसीज जो हमारे ट्रेड को रिस्ट्रिक्ट करती थी, रोकती थी, वो सब कुछ यहाँ पे बंद कर दिया गया। पॉइंट समझ आया? So this is called liberalization, clear. The second one is the private privatization. Privatization का मतलब क्या है कि यहां पे अब प्राइवेट सेक्टर आएगा। प्राइवेट सेक्टर का मतलब ये है कि जो हमारी कंपनीज हैं, पब्लिक सेक्टर है, जो गवर्नमेंट की कंपनीज हैं, इसमें हम डिसइन्वेस्टमेंट करेंगे, मतलब गवर्नमेंट अपना शेयर कम करेगी इसमें और प्राइवेट सेक्टर को घुसाएगी।
प्राइवेट सेक्टर घुसेगा तो कंपटीशन बढ़ेगा, अंदर लोग जो हैं हाईली एक्टिव हो जाएंगे, मैनेजमेंट प्राइवेट सेक्टर के पास भी जा सकती है। तो that means इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, कंपटीशन बढ़ेगा, काम ज्यादा करने की जो है चीजें हो जाएंगी यहां पे। क्लियर? तो Privatization से इस तरीके से होगा, या आप अपने शेयर बेच दीजिए, क्लियर हो गया, या फिर आप प्राइवेट सेक्टर को ज्यादा कर दीजिए और गवर्नमेंट सेक्टर को कम कर दीजिए, तो ये भी आपकी Privatization का पार्ट आ जाता है। क्लियर? अब Privatization से क्या होगा, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज यह है कंपटीशन। अब आप एक चीज बताओ, जब भी हम गवर्नमेंट जॉब की, मैं ऐसा आपको कभी भी वो नहीं कहूंगा कि ये गलत कर रहे हैं आप लोग, बहुत सारे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट जॉब में रह के बहुत अच्छा कर रहे हैं, जो देश को आगे लेके जा रहे हैं, मैक्सिमम लोग ऐसे कर रहे हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि जब आप गवर्नमेंट exam की तैयारी करते हैं ना, तो आप गवर्नमेंट जॉब को फॉर गारंटेड ले लेते हो, ठीक है भाई मुझे तो इतना ही काम करना है, मैं अगेन आठ से नौ, आठ से पांच की जॉब है या नौ से पांच की जॉब है, ठीक है, जैसी घंटी बजी मैं निकल जाऊंगा। लेकिन काफी लोग ऐसे हैं जो उन टाइम को, ड्यूरेशन को नहीं देखते और प्रॉपर तरीके से देश के बारे में सोचते हैं। ठीक है, अपनी पर्सनल ग्रोथ तो होती ही होती है उस चीज में कि क्योंकि गवर्नमेंट जो जो आपके डिपार्टमेंट्स होते हैं उसमें आपको सैलरीज, हाइक और बहुत सारी चीजें और भी मिलती रहती हैं, कुछ ना कुछ आपका होता रहता है, इंटरनली होता है वो, एक्सटर्नली कुछ नहीं पता लगता वो कि क्या कर रहे हैं। ठीक है, तो अब एक चीज बताओ, अब Privatization में देख लो, प्राइवेट सेक्टर में देख लो, आप किसी ऑफिस में जाओ तो उसमें आपको बोल दिया कि ये काम आपको करना है, अगर आपको पता है कि ये काम करना है, आप उसमें ये नहीं कह सकते ठीक है मैं आज कर लूंगा या कल कर लूंगा या दो घंटे बाद कर लूंगा, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जब आप काम कर रहे हैं ना तो दूसरा एक पर्सन और भी बैठा है जो वो ही काम करने के लिए बैठा है, अगर आपने नहीं किया उसने कर दिया, उसकी प्रमोशन हो जाएगी। तो मतलब कंपटीशन की भावना यहां पे होगी। मार्केट में देख लो, गवर्नमेंट की बहुत सारी कंपनीज हैं, प्राइवेट सेक्टर की बहुत सारी कंपनीज हैं, तो इसमें हमेशा जो होती है जब हम चीज को खरीदते हैं, जब मैक्सिमम हम काम करते हैं, हम कहते हैं कि नहीं प्राइवेट सेक्टर वाला खरीद लो। क्यों खरीद लो? क्योंकि जैसे हमने डिमांड करी वो फटाफट दे देता है। क्यों? कंपटीशन इतना ज्यादा है, इतना फास्ट है Privatization का काम। क्लियर? तो इसीलिए Privatization को घुसाया गया था कि मार्केट में कंपटीशन बढ़े, कंपटीशन बढ़ेगा, देश में ग्रोथ होगी, लोगों को काम से काम जो है ज्यादा से ज्यादा यहां पे मिलना स्टार्ट हो जाएगा। Globalization, अब Globalization का मतलब क्या है कि जो लोग आ, हम इंडिया में बैठे हैं, हमने इंडिया में बैठे हैं, हमने फ्लिपकार्ट खोला, अमेजॉन खोला या कुछ भी खोला, एनीथिंग, तो आपने देखा यूएस में ये चीज बिक रही है, तो वो चीज आप अपने घर पे भी मंगा सकते हैं और यूएस वाले इंडिया की चीज वहां पे मंगा सकते हैं। तो this is called globalize world, जिसमें आपका कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट आप करो जितना आपने करना है, जितना आप करेंगे उतना ही देश के लिए अच्छा है, क्योंकि फॉरेन मनी आएगी, फॉरेन मनी आएगी आरबीआई के पास जमा हो जाएगी, आरबीआई के पास जमा हो जाएगी तो उसकी तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है आपका बढ़ जाएगा। पॉइंट समझ आया? और जब भी आप ऐसा ग्लोबलाइज करेंगे, क्योंकि उसके ऊपर टैक्स लगेंगे, टैरिफ लगेंगे, उसको भी कम करने की बात करी गई यहां पे कि हाँ हम जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट टैक्स होते हैं ना वो भी आपको कम लिए जाएंगे, तो जिससे क्या होगा चीजें आसानी से दूसरे देशों में पहुंच जाएंगी और दूसरे देशों की चीजें हमारे इंडिया में अच्छे से पहुंच जाएंगी। पॉइंट क्लियर हो गया। और इसमें इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज ये है, पैसे की कन्वर्टेबिलिटी। पैसे की कन्वर्टेबिलिटी भी देखने को आपको मिली। पैसे की कन्वर्टेबिलिटी का मतलब क्या है कि इंडिया का पैसा फॉरेन में जाके उसको दे सकते हैं और उसकी इक्विवेलेंट वैल्यू जो भी कंट्री की इकोनॉमी मतलब करेंसी होगी उसकी इक्विवेलेंट हम कर सकते हैं। That means like for example आप लोग जो बिजनेस कर रहे हैं, इंडिया बिजनेस कर रही है यूएस के साथ, क्लियर? तो इंडिया की जो करेंसी है आपकी, अगर मैं कहूं कि आपने एक हजार करोड़ का बिजनेस किया तो उसमें आप 500 करोड़ जो है इंडियन रुपी दे सकते हैं उनको और 500 करोड़ आपको यूएस डॉलर देना पड़ेगा। और दूसरी बात यह है कि जब इंडिया जब यूएस इंडिया से माल खरीदेगा तो ऑब्वियसली बात है वही करेंसी हमारे इंडिया में आ जाएगी। तो इसमें कन्वर्टेबिलिटी की भी बातें करी गई यहाँ पे कि हाँ आप पैसा इस तरीके से भी कन्वर्ट कर सकते हैं, इस तरीके से भी आप पैसा दे सकते हैं। और यह ये जो कन्वर्टेबिलिटी हुई ना, ये पार्शियल हुई। पार्शियल का मतलब जैसे मैंने आपको बताया कि 500 करोड़ की बात करी, 500 करोड़ आपने उसमें दे दिया, 500 करोड़ आपको डॉलर में देना पड़ेगा। क्लियर हो गया आप लोगों को। एफडीआई की बातें करी गई यहाँ पे। एफडीआई जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होती है हमारे भारत देश में, फॉरेन कंट्री आती है, तो ये ज्यादा से ज्यादा इंक्रीज करने की बातें करी गई। एफडीआई आएगी तो ऑब्वियसली बात है हमारे देश के लिए एसेट क्रिएट करके जाएगी। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बुलेट ट्रेन की अगर मैं बात करूं, जापान के लोग आए, जापान ने इन्वेस्ट किया यहाँ पे, जब वो सारा कुछ बन जाएगा वो चले जाएंगे, ठीक है, हम पैसे लौटाते रहेंगे, धीरे धीरे लौटाते रहेंगे, लेकिन हमारे देश के लिए तो बुलेट ट्रेन तैयार करके चला गया ना जापान। तो that means ये सारा कॉन्सेप्ट जो है this is a FDI and this is called globalization. Clear? अब एक चीज बताओ, ये जो LPG Reforms हमने किए हैं, जब हम सोच रहे हैं ये क्यों हो रहे हैं, रीजन क्या है इसके पीछे? इसके पीछे बहुत बड़े रीजन होंगे। क्या इनके पीछे रीजन हो सकते हैं? यस, इनके पीछे क्या रीजन हो सकते हैं? The number one, economic growth, हमारा आर्थिक विकास करना है। दूसरा इंप्लॉयमेंट, तीसरा लोगों को स्किल्ड बनाना है, चौथा इन्फ्लेशन को कम करना है। पॉइंट समझ आया? तीन चार तो सीधे सीधे हैं। और दूसरी बात यहां पे यह है, पार्टिसिपेशन देंगे जल्दी से जल्दी प्राइवेट सेक्टर को ताकि कंपटीशन बढ़े। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को ज्यादा फोकस करेंगे कि यहां दोनों मिलकर काम करें जिससे हमारा देश जो है आगे ग्रो कर सके। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? तो ये जब सारी चीजें जो हैं ये आपकी करी जाती हैं LPG Reforms में, और उसके पीछे ऑब्जेक्टिव आपके क्या हैं। अब थोड़ा बहुत हम देखते हैं कि क्या चीजें हमने डिस्कस करी हैं ताकि हमारा कोई पॉइंट तो नहीं रह गया। अब देखिए जी, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी की अगर हम बात करते हैं कि इकोनॉमिक पॉलिसी में क्या क्या चीजें हुई, तो इसमें मैंने आपको बताया था न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी जुलाई 24 उन्नीस सौ इक्यानवे को हुई, ये LPG Reforms वाली चीज है। और मनमोहन सिंह जी जो हैं यहाँ पे क्या है आपके, दैट इज फाइनेंस मिनिस्टर हैं, और दूसरे जो प्राइम मिनिस्टर हैं आपके that is PV Narasimha Rao, जिन्हें हम कहते हैं father of LPG reforms in India कहते हैं। क्लियर? और इनके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, मैंने आपको ऑब्जेक्टिव्स बताए थे कि दिमाग में क्या चलता है, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना, इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ा के चलना, economic stabilization, good services, capital, human resources की जो है आपकी इंटरेक्शन होना, प्राइवेट प्लेयर्स को इंक्लूड करना, फिजिकल डिसिप्लिन बनाना, फॉरेन एक्सचेंज रेट, इन्वेस्टमेंट बढ़ाना, और ताकि हमारे देश की प्रोडक्टिविटी और एफिशिएंसी जो बढ़े और कॉम्पिटिटिव इन्वायरमेंट आपका देखने को मिले। तो यही आपकी जो है क्या है, दैट इज द मतलब चीजें हैं, दैट इज द ऑब्जेक्टिव्स हैं। अब बात करते हैं liberalization की, liberalization मैंने आपको बताया था कि फ्रीडम, फ्रीडम में क्या होगा, जो इंटरेस्ट रेट है आपके, जो बैंक्स के इंटरेस्ट रेट है उसको आप कम कर सकते हैं, आपकी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज में आप इन्वेस्टमेंट करवा सकते हैं, और कैपिटल गुड्स की जो फ्रीडम है, कोई, कोई भी चीज आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं, एक्सपेंशन कर सकते हैं इंडस्ट्रीज की, और जितना भी रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड है जो आप चीज को रोकते हैं वो भी आप कम कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं। लाइसेंसिंग वगैरह, रजिस्ट्रेशन वगैरह आपकी कैंसिल कर दी गई है। नाउ द पार्ट इज, ऐसी कौन सी इंडस्ट्रीज हैं जहां पे आपको लाइसेंस की जरूरत पड़ती है, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। क्लियर? कॉन्सेप्ट तो आपको पता ही है कि कॉन्सेप्ट में अगर कुछ भी option number A B D C करके डाल दे तो आपको समझ आ जाएगा। नाउ द पार्ट इज, ऐसी कौन सी जो इंडस्ट्रीज हैं जहां पे लाइसेंस की जरूरत पड़ती है, liquor, cigarette, defence, industrial explosive, drugs और हजार्डियस केमिकल। मतलब ये सारी चीजें हैं जहां पे आपको लाइसेंस की जरूरत पड़ती है। So this is super important part. Clear? ये आपको पढ़ लेना है, इन चीजों में आपको लाइसेंस की जरूरत पड़ेगी। क्लियर? दूसरा बात करते हैं Privatization. Privatization में मैंने आपको बताया था पब्लिक सेक्टर यूनिट को या तो बेच दो, या डिसइन्वेस्ट कर दो, या कम कर दो, और ये सारी चीजें क्या हो जाएंगी, प्राइवेटाइज हो जाएंगी, यानी कि प्राइवेट सेक्टर को हम प्रोवाइड कर देंगे। इससे क्या होगा, जो आपकी सेक्टर है प्राइवेट सेक्टर की जो, सॉरी, जो उस टाइम पे पर प्राइवेट सेक्टर, उस टाइम पे जैसे 1956 की जो पॉलिसी आई थी, जो इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल की पॉलिसी थी, उसमें 17 आपकी क्या थी, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स थी। अब 17 से रह के कितनी रह गई हैं, 4 रह गई हैं, जिसमें सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट आपका इंटरफेयर करती है और आप लोग इंटरफेयर नहीं कर सकते, यानी कि प्राइवेट सेक्टर इंटरफेयर नहीं कर सकता। जैसे ट्रांसपोर्ट और railway, atomic minerals, mine and minerals की बात करें, एटॉमिक एनर्जी की बात करें और डिफेंस इक्विपमेंट्स की बात करते हैं, तो ये जो है सिर्फ और सिर्फ जो है पब्लिक सेक्टर के अंतर्गत आती हैं ये चार industry. This is super important part. Clear? जहां पे आपका ट्रांसपोर्ट, रेलवे ट्रांसपोर्ट हो गया, रेलवे हो गया, मतलब रेलवे ट्रांसपोर्ट हो गया, the two mines and minerals, atomic energy, and the fourth one is the, yes, fourth one is the defence. Clear? Globalization मैंने आपको बता दिया, जिसमें अगेन आपको प्रॉपर तरीके से करना क्या है कि बाहर के लोगों को यहां पे लेके आओ, सॉरी ट्रेड करो, बिजनेस करो, ठीक है, जिसमें आपने टैरिफ को कम करना है, ट्रेड पॉलिसीज को बढ़ाना है, और जो है आपके जो इंडियन करेंसी की जो कन्वर्टेबिलिटी को देखने को मिलेगी, एफआईआई शॉर्ट टर्म गेन्स और एफडीआई जो है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट जो है आपको देश में करवानी है। So these are the points in the LPG reforms. Now is the पूरा मॉडल आपको बताना है, पूरा मॉडल क्या होता है। So what is the meaning of पूरा मॉडल? पूरा मॉडल का मतलब क्या है हमारी न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी के अंतर्गत। So what is this? Providing urban amenities, urban amenities in rural areas. मतलब क्या हो गया इस चीज का, इन रूरल एरियाज, जाने के जो ऐसी चीजें हमारे शहरों में हैं वो हम गांव में पहुंचा दें। For example education, for example hospitals, Job creation, factories, anything. जो शहरों में चीजें हैं वो गांव में पहुंचानी है। अगर हम लोग शहरों की चीजें गांव में नहीं पहुंचाते तो क्या दिक्कत आएगी? गांव के लोग उठ के शहरों में आएंगे, शहरों में पहले ही भीड़ बहुत ज्यादा है और भीड़ हो जाएगी, अर्बनाइजेशन की प्रॉब्लम देखने को आपको मिलेगी। तभी आपने देखा होगा जैसे दिल्ली है, मुंबई है, एक ही घर में कैसे घुस घुस के कितने लोग रह रहे होते हैं। तो वो दिक्कत क्या है? अर्बनाइजेशन की प्रॉब्लम है, रीजन है। ये ऐसा नहीं है कि गांव के लोग क्यों उठ के आ रहे हैं, गांव के लोग भी उन्नति करना चाहते हैं, तो ही तभी वो उठ के शहरों में आ रहे हैं ताकि अपना काम बढ़ाएं और अपना नाम करें। ठीक है, बाद में चाहे गांव में चले जाएं, लेकिन पैसा सबको कमाना है, बिजनेस सबको करना है, ग्रोथ सबको करनी है। तो ऑब्वियसली बात है गांव वाला पर्सन भी शहर में आएगा। पॉइंट समझ आया? दूसरी बात, एजुकेशन उसने लेनी है। तीसरी बात जो है अगेन जो है इकोनॉमिक ग्रोथ करनी है उसको, मेडिकल फील्ड में हाईली एक्टिव रहना है, इंश्योरेंस करनी है, अपनी करवानी है, फैमिली की करवानी है। तो ऐसी चीजें जो गांव में, शहरों में है, हमने गांव को अगर पहुंचा दी तो गांव के लोग वहीं पे रह जाएंगे। कहां पे? गांव में। क्यों? एजुकेशन प्रोवाइड कर दी, फैक्ट्रीज कर दी, जॉब्स कर दी, सब कुछ आपने जो है गांव में पहुंचा दिया, तो क्यों उठ के आएगा कोई भी बंदा? नहीं आएगा, कोई भी बंदा उठ के शहर में नहीं आएगा, कभी भी नहीं आएगा। क्लियर? क्योंकि अगर उसको सब कुछ वहां पे मिल रहा है। समझ आया आप लोगों को? अगर हम इस तरीके से करते हैं, यानी कि गांव में चीजें पहुंचा देते हैं, तो हमें किन किन चीजों से हम बच सकते हैं? अर्बनाइजेशन की प्रॉब्लम से, पॉल्यूशन से बच सकते हैं। क्यों? जब भी कोई भी लोग आएंगे, ज्यादा लोग आएंगे तो अगेन गाड़ियां जो है सब चीजें इंक्रीज होंगी। क्लियर? और तीसरी बात यह है क्राइम। क्राइम, एक चीज बताओ, क्राइम का सबसे बड़ा रीजन क्या है? भूख, खाना, खाना नहीं है, काम नहीं है, पैसा नहीं है, क्राइम। तो क्राइम की जो है आपने देखा होगा, जब भी मूवीज में देख लो, सीरीज में देख लो, हमेशा जब भी क्राइम होता है उसके पीछे खाना, भूख, पैसा, यही सी सारी चीजें हैं। ये भी क्यों चीजें हैं? क्योंकि इंप्लॉयमेंट नहीं मिल रही, क्योंकि काम नहीं मिल रहा। मतलब वो अलग बात है भाई, मानसिकता अलग है उसकी, मानसिकता होना एक अलग चीज है, लेकिन हो सकता है ये भी एक फैक्टर हो कि हाँ उसके पास इंप्लॉयमेंट मतलब जो है काम नहीं है, बिजनेस नहीं है, तो उसने क्या सोचा, मेहनत ना की, मेहनत नहीं करना चाहता और सोचा क्या, चलो डाका ही डाल लो। तो ये सब चीजें जो होंगी, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी अगर हमने शहरों वाली चीजें गांव में पहुंचा दी। सो दिस इज कॉल्ड पूरा मॉडल। और इस पूरा मॉडल का जो कॉन्सेप्ट दिया था वो दिया था एपीजे अब्दुल कलाम जी ने दिया था। So this is very very important point. Clear? ये याद रखना इंपॉर्टेंट पार्ट है। सो गाइस ये थे आज का लेक्चर हमारा, that is this is all about the LPG reforms in India. कौन कौन सी फैक्ट्रीज कहां कहां पे, वो सब चीजें मैंने आपको बता दी। ये प्लानिंग के बारे में आपको मैंने डिटेल में आपको समझा दिया कि क्या है। और अगर अच्छा लगा इस लेक्चर को तो आप लाइक और शेयर कर देना। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमारा जो एक paid course GA live batch जो है हमारा थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को स्टार्ट हो जाएगा शाम को सात बजे। जिस तरीके से हमने अभी टॉपिक पढ़ा है इसी तरीके से हम टॉपिक को डिटेल में, एक कॉम्प्रिहेंसिव वे में, डायनेमिक वे में, कॉन्सेप्चुअल चीजें लेके चलेंगे। Static पार्ट भी कवर करेंगे और प्रॉपर इधर उधर की चीजें भी कवर करेंगे। इधर उधर का मतलब ये होता है क्योंकि एग्जामिनर ने अगर Static ना पूछ लिया, इधर उधर से पूछ लिया, तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए, जैसे मैंने आज समझाई थी। क्लियर? तो ये चीज आप देख सकते हैं, हमारा बैच परचेज कर सकते हैं जिसमें 300 प्लस लाइव आवर्स की क्लासेस होंगी, पांच दिन हफ्ते में क्लासेस होंगी, छठे दिन आपका अगेन डाउट सेशन होगा, पांच दिन भी डाउट सेशन होगा आधे घंटे के लिए, छठे दिन तो आपका पूरा ढाई घंटे के लिए डाउट सेशन है, और सातवें दिन जो होगा आपका मॉक टेस्ट होगा, जो भी आपने पढ़ा है एक हफ्ते के अंतर्गत वो सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। तो गाइज ये पढ़ लेना, अच्छे से तैयारी कर लेना और इस बैच को हंड्रेड परसेंट ज्वाइन करना मैं आपको कहूंगा। रीजन बीइंग क्योंकि ये सारे स्टूडेंट्स मेरी गाइडेंस में रहेंगे, अच्छे तरीके से जैसे मैं बोलूंगा वैसे ही आपको पढ़ना पड़ेगा। कोई भी बात होगी तो आप मुझे वहां पे डायरेक्टली बात कर सकते होंगे, जिसमें ऑब्वियसली बात है मैं आपको ऐसी ऐसी चीजें बता सकता हूं जो मैं यूट्यूब पे, क्योंकि कम टाइम कम, क्योंकि सारे मैं कमेंट्स नहीं पढ़ सकता, ठीक है, लेकिन वहां पे हमारे कुछ लिमिटेड बच्चे होते हैं, तो लिमिटेड बच्चों में ज़्यादा बात करी जा सकती है, ज़्यादा आपको जो है बढ़ाया जा सकता है, पढ़ाया जा सकता है, आगे बढ़ाने के लिए बातें करी जा सकती हैं, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर? और इस बैच को ज्वाइन करने के लिए करना क्या है, आपको studyiq की ऐप आपको डाउनलोड करनी है, चाहे वेबसाइट से देख सकते हैं। जैसे आपने डाउनलोड किया आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज, यहाँ पे दिखेगा सर्च बार, और इस सर्च बार में आपको डाल देना है लाइव। जैसे आपने लाइव वर्ड डाला ना तो आपको ये कोर्स नजर आ जाएगा, जनरल अवेयरनेस का live batch by doctor Vipan Goyal, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे आपने ज्वाइन किया इसमें कोड डाल देना वी आई पी थाउजेंड, तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। सभी बच्चों के लिए ये मैंने कोड ओपन कर दिया है कि आप लो, डिस्काउंट लो और प्रेपरेशन अपनी स्टार्ट करो। क्लियर? और प्लस अगर आप एमसीक्यू की फॉर्म में ही पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरा ये पेड कोर्स ले सकते हैं, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। अगेन यहाँ पे सर्च बार में टेन थाउजेंड डाल देना तो आपको नजर आ जाएगा। क्लियर? बट मैं कहूंगा कि अगेन जब आप जीरो लेवल पे हैं, थियरी पर पता नहीं है, चीजें अटेम्प्ट करने में दिक्कत आती है, तो इस बैच में आना जरूर, जीए लाइव बैच में। क्लियर? और प्लस आप जो है आ, कोई भी अपडेट्स वगैरह जो होते हैं वो टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको मिलते रहते हैं। मेरे साथ यहाँ पे वन लाख फोर्टी थाउजेंड प्लस बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं यहाँ पे। और फेसबुक और इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं अगर आपका कोई डाउट, कोई क्वेश्चन हो। क्लियर? सो गाइज मैं आपको कहूंगा सिर्फ चार दिन रह गए हैं, तो ज्वाइन कर लीजिए। थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को सात बजे शाम को हमारी क्लास हो जाएगी, तो बस पढ़ें और अपनी प्रेपरेशन आगे बढ़ाएं। क्लियर? तो इस बैच को ज्वाइन कर लेना। So thank you so much and all the very best for your exam. अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से तैयारी करनी है। Good luck guys, take care, bye bye, जय हिंद।